पानी गाओं चौकी इंचार्ज यस पाल सिंग भाटी की शिकायत लेकर पहुंचे चौकी इंचार्ज के खिलाफ करदाई करने कीम बांकी इस्थानिय लोगों कारोग है कि पानी गाओं चौकी इंचार्ज इस्थानिय जनता के साथ दुर्व वहवार एवं तानाशाई का रवया अपनाते हैं बेबजा मासूम लोगों को परिशान करते हैं भारतिय किसान यूनियन भानू के रास्टिय प्रवत्ता ठेनुआ के द्वारा पताय गया कि इस्थानिय चौकी इंचार्ज लगातार जन प्रतिनिदी एवं इस्थानिय जनता को परिशान करते हैं उनके साथ आनाशाई रवया अपनाते हैं वही योगी सरकार की छवी को धूमिल करने में लगे हुए हैं भारतिय किसान यूनियन के रास्टिय प्रवत्ता हरेश ठेनुआ का कहना है कि पानी काम चौकी इंचार्ज के द्वारा लगातार शेत्र में पुलिस की चवी को खराब कर रहे हैं प्रवत्र मेरें से कडि़ डोणी मेरे 620 टूब चर सेbel सच ना होने के डि़ेziest。 AG अविधी मेरे पैसे नहीं हैं मेरे पास ऑवी पैसे नहीं एंच बार बार मेरे मेरे को घंव तो इसा है हमारे चित्र में जमनापार थाने में एक पानियाम चौकी है उस चौकी में जो ऐसा ही अंदर होगा यसपाल भाटी उनके द्वारा जन प्रतने दियों को और आम जन मानस को इतना परेशान किया जा रहा है कि जो है कहा नहीं जा सकता हमारे ब्लॉक प्रम को जो बर्तमान में बैठी हुई है मंजू देवी इनके पती हैं कहा है इदर आना प्रतने दिये इनसे जो है ब्लैक मेलिंग जाती सूचक सब्द का इस्तेमाल करके इतनी बत्मीजी से बात करते हैं और काफी रुप्या एंट चुके हैं बार बार उनकी पैसे की डिमांडी खतम नहीं हो रही है इनको ब्लैक मेलिंग करते हैं कि यह जैसे गाउं में लोग तांस खिलने बढ़ जाते हैं तो किसी उनके दलाल ने एक फोटो तांस का खेलते हुए का इनका लेकर करके उनको ब्लैक मेलिंग करते हैं कि आप जो जुगा खिलते हो और इनके परवार के बच्चों को भी कई वार उठा लिया है उन्होंने और उसकी डिकोर्डिंग भी ह हैं किस तरह से बत्तिमी जी से जन्र प्रत्मीजी से बात करते हैं यह इन्हीं का हल नहीं है हमारे साथ 45 प्रदान भी आई हुए है जो उस चौकी छेत्र के अंडर में आते हैं उन प्रदानों के साथ भी कम से कम 200 वार बत्तिमी जी कर चुके हैं है आप अब कर दो क्या चाहते हैं हमारी मां क्यों मुझे तो ऐसा लगता है कि वो समाजवादी पार्टी की मानसित आके व्यक्ति हैं वो सरकार की च्भी को खराब करने के लिए छेतर में इस तरीकी का माहौल बना रहे हैं हम सासन से प्रसासन से हमने मुख मंत्री मौदय के यह मांग करते हैं कि इस ब्रहष्ट दरोगा के खिलाप प्रसासनिक जांच बैठाई जाए और इसके साथ कि खिलाब तुरंत कारवाई की जाए क्यों कि अगर इसी तरीके से इसकी जो बत्मी छेतर में चलती रही तो सरकार से वरोसा जनता का उठ जाएगा क्यों कि जन प् परखास्ति किया जाए इसके खिलाब जो बिवन्य दाराएं जो बंतियों उसमें इसके खिलाब मुकदमा लिखा जाए और जांच कमेटी बैठे इसके लिए हमारे पास पूरे साच्वी हैं रिकोर्डिंग भी रखी हैं पैसे मांगते हुई की बिलेक मेलिंग करते हुई क सारे साथ शम उसके मेंटी को प्रस्तूत करेंगे और ऐसे अधिकारी को तत्काल यहां से अठा करें कारवाई की जाए